नमस्ते everyone, as you can see कई ऐसे वर्ड्स हैं जो SSC exams में बार बार पूछे जाते हैं और ऐसे ही 100 वर्ड्स मैंने इस वीडियो में कंपाइल किए हैं। ये 100 वर्ड्स आपको टीयर 1 और टीयर 2 मिला के कम से कम 8-10 मार्क्स तो ज़रूर सॉलिडिफाई करने में हेल्प करेंगे। So grab a pen and a copy and make sure you don't miss any of these important words. इस वीडियो में जितनी भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है उनके सोर्सेज ये सब हैं और इस वीडियो को एरर फ्री बनाने की पूरी कोशिश की है मैंने। आपको फिर भी कोई डाउट्स होते हैं तो do comment them down below, I will surely reply back to you. And believe me, ये 100 वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए आप वीडियो को पॉज करिए और जाके एक पेन और कॉपी ले आइए। जो वर्ड्स नहीं आते होंगे आपको उनको आप लिखते रहिएगा। इन 100 वर्ड्स के अलावा भी इस वीडियो में मैं लगभग 100 और वर्ड्स बताऊंगा, आप चाहे तो उनमें से भी कुछ वर्ड्स को नोट डाउन कर सकते हैं। सो, जिस तरह से क्वेश्चंस पूछे गए हैं एग्जाम्स में एग्जैक्टली वैसे ही मैं इन्हें आपके सामने रखूँगा। इसमें या तो वन वर्ड्स के क्वेश्चंस होंगे या तो सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के। पहला क्वेश्चन वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का है। What is the one word for the words written on a tomb? ये वर्ड जितनी भी बार पूछा गया है वो मैंने नीचे लिख रखा है। And by the way T O M B को टूम प्रोनाउंस किया जाता है। So the answer for this question is epitaph. किसी मरे हुए इंसान के लिए कोई पोअम या किसी भी तरह की दूसरी राइटिंग्स को एपिटैफ कहा जाता है। जनरली ये राइटिंग्स टूम स्टोन यानी कब्र पे भी एनग्रेव की जाती हैं और SSC exams में वन वर्ड्स के क्वेश्चंस में ये इसी तरह से पूछा जाता है। Definitely a great word to start this video. ये जो बीच में आप ब्लैक स्ट्रिप देख रहे हैं इसमें वर्ड्स के कंसाइज meanings होंगे जो आपको अपनी कॉपी में लिखना सजेस्ट करूंगा मैं, क्योंकि 100-200 वर्ड्स का मीनिंग आप 2-3 लाइंस में बार बार लिखेंगे तो उसे याद करने और याद रखने में दिक्कत हो सकती है। इसलिए हर वर्ड का कंसाइज और सिंपल मीनिंग इस ब्लैक सेक्शन में मैं लिखूंगा, जिसे आप अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं। So epitaph are the words written on a tomb. Option में एपिथेट भी है, जिसका मतलब कोई ऐसा शब्द या फ्रेज होता है जिसे हम किसी के नाम की जगह सब्स्टिट्यूट कर सकें। जैसे अगर मैं झांसी की रानी बोलता हूँ तो आपके मन में सीधा रानी लक्ष्मीबाई आएंगी, तो झांसी की रानी is an epithet for Lakshmibai. Similarly iron man of India is an epithet for Sardar Vallabh Bhai Patel. Next option is epigraph, जिसका मतलब कोई भी ऐसा टेक्स्ट या कोटेशन जो किसी बुक या चैप्टर की शुरुआत में लिखा हो। And soliloquy means the act of speaking to oneself, यानी खुद से बातें करना, जो कि टीवी सीरियल्स में हद से ज़्यादा होता है। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप इन ऑप्शंस पे भी ध्यान दीजिएगा। ये ऑप्शंस भी इंपॉर्टेंट हैं और यही कुछ ऑप्शंस इन 100 वर्ड्स में भी इंक्लूडेड हैं। तो जिन वर्ड्स को मैं नंबरिंग के साथ गिना रहा हूँ आप सिर्फ उनको नोट करिए और इन ऑप्शंस को आप ध्यान से सुनिए। ये ऑप्शंस फिर से आएंगे वीडियो में, जिससे आपका अच्छा रिवीजन होगा। So here is the next question. Do you know the correct answer? One who is indifferent to pleasure and pain is.
अ स्टोइक। तो जिस इंसान को खुशी और दुख दोनों से ही कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यानी दोनों सिचुएशंस में वो एक समान ही रहता है, उस इंसान को स्टोइक कहा जाता है। ऑप्शंस में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड एसेटिक भी है, जिसका मतलब कोई ऐसा इंसान होता है जो बस इतना ही खाना और फैसिलिटीज़ यूज़ करता है जिससे उसकी बॉडी सर्वाइव करती रहे। सो बेसिकली ऐसा इंसान जो संत और साधु टाइप का जीवन जीता है उसे एसेटिक कहते हैं। आप चाहें तो इस वीडियो की स्पीड 1.5 टाइम्स कर लीजिए या जितने में भी आप कंफर्टेबल हो उतनी कर लीजिए, जिससे आप अपने टाइम को अच्छे से यूटिलाइज कर पाएँ। अगला ऑप्शन है एसोटेरिक, जो कि एक एडजेक्टिव है, और एसोटेरिक हम ऐसी किसी चीज़ को कहते हैं जो जनरली मासेस को समझ ना आए। जैसे आप एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए न्यूज़ पढ़ते हैं तो शुरू में जब हमें इकोनॉमिक्स की टर्मिनोलॉजीज और जार्गन्स का पता नहीं होता है, तब जब न्यूज़ में फिस्कल डेफिसिट और ग्रेटुइटी जैसे शब्द आते हैं तो वो हम समझ नहीं पाते हैं। तो इकोनॉमिक्स की ऐसी न्यूज़ एसोटेरिक हैं क्योंकि ये सबको समझ नहीं आने वाली। जो इकोनॉमिक्स के ऐसे टर्म्स को समझते हैं वही इसे समझ पाएंगे। नेक्स्ट ऑप्शन था स्केप्टिकल, जिसका मतलब है किसी चीज़ को लेकर डाउटफुल होना। तो अगर आपने सीजीएल का एग्ज़ाम दिया और आप स्केप्टिकल हैं अपने रिजल्ट को लेके, तो उसका मतलब है कि आपको डाउट है कि आप क्वालिफाई करेंगे कि नहीं। Now coming to the third question, इसके चारों ऑप्शंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आपको बाकी ऑप्शंस के meanings नोट करने की ज़रूरत नहीं है। इंपॉर्टेंट ऑप्शंस अभी आगे आएंगे और काफ़ी अच्छे से रिवीजन होता चलेगा हमारा। One who believes that only selfishness motivates human actions is a cynic. जैसे लॉकडाउन में सोनू सूद ने बहुत से माइग्रेंट वर्कर्स को उनके घर पहुंचाया था, तो अगर आप एक सिनिक होते तो शायद आप ये कहते कि अरे कुछ नहीं, बस पब्लिसिटी और अपनी इमेज अच्छी करने के लिए कर रहा है ये। ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा एक सिनिक कहता। सो बेसिकली जो अच्छे कामों में भी निटपिकिंग करे और सोचे कि सब अपने फ़ायदे के लिए बस सारा काम करते हैं, ऐसे इंसान को सिनिक कहा जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन इज़ एग्नोस्टिक। तो अगर आपका मानना यह है कि भगवान होते हैं या नहीं होते हैं, ये बात मनुष्य की समझ के परे है, then you my friend are an agnostic. भगवान की बात ना भी करें तो इन जनरल ऐसा इंसान जो ये सोचे कि मैनकाइंड कितनी भी आगे बढ़ जाए लेकिन कंप्लीट नॉलेज नहीं प्राप्त होने वाले इंसान को किसी भी पर्टिकुलर फील्ड में, वो एक एग्नोस्टिक कहलाता है। नाउ न्यूमिस्मेटिस्ट वो इंसान होता है जो कॉइन्स और बैंक नोट्स वगैरह को कलेक्ट करता है। Next option is sycophant, and sycophant वो व्यक्ति कहलाता है जो अपने फ़ायदे के लिए किसी और की चापलूसी करता है। जैसे हमने स्कूल में ऐसे कई बच्चे देखे हैं जो एक्स्ट्रा मार्क्स पाने के लिए टीचर्स की चमचागिरी करते थे, तो वो सारे नमूने साइकोफेंट्स थे। जो फोर्थ वर्ड है उसका मतलब होता है one who is unable to pay his और her debt. Keep in mind कि डी ई बी टी में बी साइलेंट होता है और इसे डेट पढ़ा जाता है। ये क्वेश्चन काफ़ी ट्रिकी है और इसीलिए ये वर्ड मुझे काफ़ी पसंद भी है। हो सकता है कि आपको इसका आंसर इनडेट लग रहा होगा, लेकिन the correct answer is insolvent. कोई इंसान या एंटिटी जो अपना कर्जा ना चुका पाए उसे इंसॉल्वेंट कहा जाता है। कुछ लोग इसका मतलब ये समझ लेते हैं कि कोई ऐसी चीज़ जो घुल ना सके, बट वो अनसॉल्युबल या फिर नॉन सॉल्युबल होता है। एनीवेज, Next option is indebt और इसका मतलब होता है एहसानमंद होना। जैसे आप अगर इस वीडियो को शेयर करते हैं then I will be deeply indebted to you. Pauper का मतलब होता है ऐसा इंसान जो अपने गुजारे के लिए चैरिटी वगैरह पे डिपेंडेंट हो। And impute is a verb which broadly means to accuse someone for something. Word number fifth is acquiescent. You have to select its synonym. पिछले कुछ सालों से ये वर्ड काफ़ी बार पूछा जा रहा है। अक्विएसेंट का मतलब डोसाइल या सबमिसिव होता है, यानी ऐसा इंसान जिससे उसकी मर्जी के अगेंस्ट भी कोई काम करवा लिया जाए ईजिली, वो इंसान एक अक्विसेंट इंसान कहलाएगा। इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है ट्रैक्टेबल, जिसका मीनिंग सिमिलर है, और बाकी तीन ऑप्शंस ऑब्स्ट्रेपरस, रिकैल्सिट्रेंट और इंसर्जेंट तीनों ही इसके एंटोनिम्स हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, जिससे शायद इस वीडियो की रीच बढ़ेगी। उसके बाद शायद इस चैनल का मोनेटाइजेशन एनेबल हो जाएगा। फिर शायद मैं एक अच्छा सा माइक ले लूँगा, जिससे शायद मैं पंखा चला के भी ऑडियो रिकॉर्ड कर पाऊँगा और जिससे शायद आपको मेरी भारी और भद्दी आवाज़ कम भारी और भद्दी लगेगी। मूविंग ऑन, सिक्स्थ वर्ड है अब्सक्यूर, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है। अब्सक्यूर का मतलब होता है अनक्लियर, ऐसा कुछ जो आसानी से समझ ना आए, इसीलिए the right answer is unclear. Seventh word है एम्बिग्यूअस और आपको इसका एंटोनिम बताना है। ये वर्ड भी बहुत ही बार पूछा गया है और एम्बिग्यूअस किसी ऐसी चीज़ को कहा जाएगा जिसका कोई क्लियर मीनिंग ना हो, जिसे एक से ज़्यादा तरीके से समझा जा सके। अब्सक्यूर और एम्बिग्यूअस दोनों ही सिनोनिम्स हैं और इस क्वेश्चन का आंसर होगा प्रिसाइज, क्योंकि हमें एंटोनिम बताना है एम्बिग्यूअस का। एट्थ वर्ड है ड्यूबियस, जिसका आपको सिनोनिम बताना है और मैं आपको एक हिंट देता हूँ जिससे आप पक्का इसका आंसर जान जाएंगे। हिंट ये है कि ड्यूबियस का मीनिंग ऑलमोस्ट अब्सक्यूर और एम्बिग्यूअस जैसा ही है। So as is obvious, dubious का मीनिंग भी डाउटफुल ही है। ये तीनों वर्ड्स एक जैसे ही हैं, सबका ब्रॉडली मतलब अनक्लियर या डाउटफुल होता है और ये तीनों ही वर्ड्स बहुत ही ज़्यादा बार एसएससी के एग्जाम्स में पूछे गए हैं। नाइन्थ वर्ड है कॉन्ग्रीगेशन, जिसका आपको सिनोनिम बताना है। तो कॉन्ग्रीगेशन का मतलब होता है गैदरिंग या मीटिंग, स्पेशली एक रिलीजियस मीटिंग। जैसे आपके एग्जाम टाइम्स पे रात को जगराते चलते रहते हैं, वो कॉन्ग्रीगेशन कहलाएंगे। सो इस क्वेश्चन का आंसर होगा meeting. The next word is superfluous, जिसका मतलब होता है अननेसेसरी, ज़रूरत से ज़्यादा, सरप्लस, इन एक्सेस, स्पेयर। जैसे सुपरफ्लुअस के मैंने इतने सारे meanings बताए आपको, तो ये काम करना भी सुपरफ्लुअस था, क्योंकि आप सिर्फ अननेसेसरी से ही समझ चुके थे कि इसका मीनिंग क्या है। तो इसका एंटोनिम नेसेसरी होगा। हालांकि क्वेश्चन में दो बहुत ही क्लोज ऑप्शंस दे दिए गए हैं, जनरली ये दोनों ऑप्शंस होने नहीं चाहिए थे, बट एसेंशियल और नेसेसरी में अगर आपको कोई एक ऑप्शन चूज करना है तो नेसेसरी आंसर होगा इस केस में।
Now eleventh word है प्रूडेंट और आपको इसका सिनोनिम बताना है। काफ़ी यूजेज देखने को मिलता है इस वर्ड का और SSC exams में भी ये कई बार पूछा गया है। तो प्रूडेंट एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है वेल थॉट और जुडिशियस। जैसे अगर आप एक प्रूडेंट डिसीजन लेते हैं तो उसका मतलब है कि आपने काफ़ी सोच समझ के और दिमाग लगा के एक अच्छा डिसीजन लिया है। सो प्रूडेंट का ब्रॉड मीनिंग वाइज और इंटेलिजेंट है। The next word is callous and you have to choose its antonym. The options are sensitive, generous, kind and soft. बड़े ही मेलो से ऑप्शंस दिख रहे हैं सारे, बट बहुत ही बुरे ऑप्शंस हैं क्योंकि इसमें दो ऑप्शंस ऐसे हैं जो कि कैलस के एंटोनिम हैं, तो उन दोनों में मजबूरन हमें एक कोई ऑप्शन चूज करना पड़ेगा। सो कैलस के दो कॉनोटेशंस हैं। पहला फिजिकल मीनिंग है हार्डेंड यानी कठोर कर दिया गया हो जिसे, और दूसरा ज़्यादा यूज़ होने वाला मीनिंग है क्रूर, हार्टलेस या इनह्यूमेन। तो इस क्वेश्चन का आंसर सॉफ्ट भी हो सकता था और काइंड भी, क्योंकि ये दोनों ही कैलस के एंटोनिम्स हैं, बट काइंड ज़्यादा एक्यूरेट है इसलिए इसका आंसर काइंड होगा। अगला क्वेश्चन वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का है। You have to give one word for something spoken और डन विदाउट प्रिपरेशन। इसका आंसर है एक्सटेम्परी। एक्सटेम्परी का मतलब होता है कोई स्पीच या फिर कोई भी और काम बिना प्रिपरेशन के करना। नेक्स्ट ऑप्शन वर्बोज का मतलब होता है ज़रूरत से ज़्यादा वर्ड्स कंटेन करना, यानी वर्ड्स का सुपरफ्लुअस होना। वर्बैटिम का मतलब होता है किसी चीज़ को वर्ड फॉर वर्ड कॉपी कर लेना, यानी सेम टू सेम कहीं से उठा के छाप डालने को वर्बैटिम कहते हैं। मेडन का मतलब होता है कोई काम पहली बार किया जाना या फिर पहली बार अपीयर होना। ये मेडन ओवर वाला ही मेडन है और मेडन को अनटच्ड या पवित्र के सेंस में भी यूज़ किया जाता है, तो मेडन ओवर उसी से आया है। जिस ओवर में एक भी रन ना बने वो maiden over. Next one word is a person who is self centred. यहाँ भी दो काफ़ी क्लोज से ऑप्शंस हैं और दो काफ़ी कंफ्यूजिंग ऑप्शंस भी हैं। So the correct answer is egoist, जिसका मतलब होता है काफ़ी सेल्फिश पर्सन। और ईगोटिस्ट वो होता है जो सिर्फ अपने ही बारे में बात करता रहता है और अपनी ही तारीफ करता रहता है। ईगोइस्ट और ईगोटिस्ट में आप डिफरेंस ऐसे याद कर सकते हैं कि ईगोटिस्ट में एक एक्स्ट्रा टी है and T stands for talking and that's all what an egotist does. The next option is narcissist, जो कि बहुत ही क्लोज वर्ड है ईगोइस्ट के। नार्सिसिस्ट और ईगोइस्ट के बीच कोई फिक्स्ड डिफरेंशिएशन तो नहीं है, बट ये है कि नार्सिसिस्ट ईगोइस्ट होने के साथ साथ खुद को बहुत एडमायर भी करते हैं। So a narcissist is a lover of oneself. And the last option is masochist, which means a person who takes pleasure in pain and suffering. For example, अगर आपने भाभी जी घर पर हैं देखा है, पता नहीं अब आता है कि नहीं, तो उसमें एक कैरेक्टर था सक्सेना नाम का, जिसे थप्पड़ खाना, छत से गिरना और लतियाया जाना काफ़ी पसंद था। So that Saxena guy is a big old masochist. On the contrary, word number 15 means a person who is concerned with the welfare of others. काफ़ी इजी और इंपॉर्टेंट वर्ड है। The answer is altruist, एक ऐसा इंसान जो बाकी सबकी हेल्प करे। Next option is ascetic. Ascetic की बात हम पहले ही कर चुके थे। एसेटिक वही साधु संत टाइप के व्यक्तियों को कहा जाता है। And now hedonist is a person जिसके हिसाब से सारा सुख बस सेंसुअल प्लेजर में ही है। एंड हर्मिट वो लोग हैं जो सब दुनियादारी छोड़ चुके हैं। जैसे हम कहा करते हैं कि सब कुछ छोड़ के हिमालय चले जाना, तो वैसे ही लोग हर्मिट कहलाते हैं। Quickly moving on to the next word, ये वर्ड भी एल्ट्रुइस्ट के जैसा ही है।
One who helps even a stranger in difficulty. The answer is Samaritan. Samaritan बहुत ही दयालु और दूसरों की हेल्प करने वाले लोगों को कहते हैं। SSC exams में specially one who helps even a stranger sentence के साथ ही पूछा जाता है ये वर्ड। आइटिनरेंट एक ऐसा इंसान होता है जो प्लेस टू प्लेस ट्रैवल करता है। आइटिनरेंट और आइटिनररी की बात हम अभी आगे भी करेंगे। The next option is mercenary, जो जनरली एडजेक्टिव की तरह यूज होता है and it means working just for the sake of money. इससे भी हम आगे दो बार और मिलेंगे। And the remaining option is stoic, जिससे हम ऑलरेडी मिल चुके हैं। स्टोइक ऐसे लोग होते हैं जिन्हें सुख और दुख किसी चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता। वर्ड नंबर 17 भी काफ़ी ईजी और कॉमन वर्ड है। You have to choose a synonym for the word benevolent. Options फिर से हल्के से कंफ्यूजिंग है, but the correct answer is kind. Benevolent adjective है और इसका मीनिंग है बहुत ही काइंड और जेनरस होना और दूसरों की हेल्प करना, एल्ट्रुइस्ट की तरह। Eighteenth word is yet again similar to altruist, Samaritan and benevolent. It means a person who loves mankind and the correct answer is philanthropist. By etymology ये वर्ड बना है फिलीन और एंथ्रोपोस से। Philein is a Greek word which means to love and anthropos means mankind. So etymologically it means a lover of mankind. और इन जनरल ऐसे लोगों को फिलैंथ्रोपिस्ट कहा जाता है जो डोनेशंस या किसी और तरीके से बहुत से लोगों की हेल्प करते हैं। नियोफाइट का मतलब बिगिनर होता है। जैसे यूट्यूब पे मैं बिगिनर हूँ और ये मेरा पहला वीडियो है, इसलिए इस रिस्पेक्ट में मैं नियोफाइट हूँ। फिलैटलिस्ट उसे कहते हैं जो स्टैम्प्स कलेक्ट करता है and mercenary as we have already discussed means working just for the sake of money. Word number 19 is the opposite of philanthropist and you guessed it right, a person who hates mankind is a misanthrope. One who studies mankind and its evolution is an anthropologist, that is one who studies anthropology, which in turn means the study of mankind. Fastidious means difficult to please, यानी जिस इंसान के मन का करना या उसे खुश करना बहुत मुश्किल हो, ऐसे इंसान के लिए हम fastidious adjective का यूज़ करेंगे। और हाइपोकॉन्ड्रियाक ऐसे इंसान को कहा जाता है जो ज़रूरत से ज़्यादा अपनी हेल्थ को लेकर चिंतित रहता है। The twentieth word is prodigal. आपको इसका सिनोनिम बताना है। ये वर्ड भी काफ़ी पसंद है मुझे क्योंकि लोग ये सोच लेते हैं कि इसका आंसर प्रोडिजियस है और सीधा एसएससी के जाल में फंस जाते हैं। प्रोडिगल मतलब फिजूल खर्ची करना या फिर फालतू की चीज़ों पे पैसे बर्बाद करना होता है। आप में से कई लोगों को लगा होगा कि इसका मतलब प्रोडिजी से रिलेटेड है, बट ऐसा कुछ नहीं था। Prodigal means wastefully extravagant. The next word is amicable and you have to choose its synonym. फिर से ऑप्शंस मैंने थोड़े क्लोज ही चूज़ किए हैं। एमिकेबल का मतलब होता है फ्रेंडली और अच्छे स्वभाव का, और अगर आप एमिकेबल से सी हटा दें तो एमिएबल बनेगा, जिसकी भी यही सेम मीनिंग होती है। तो एमिकेबल और एमिएबल दोनों सिनोनिम्स हैं। अगला वर्ड जो है उसका मतलब है a person coming to a foreign country to settle there. तो टूरिस्ट और सेटलर को तो आपने एलिमिनेट कर दिया, बट बताइए कि इसका आंसर इमिग्रेंट है या फिर एमिग्रेंट।
So the correct answer is immigrant. अब बात करते हैं एमिग्रेंट और इमिग्रेंट के बीच के अंतर की। अगर आप एमिग्रेट कर रहे हैं तो आप इमिग्रेट भी कर रहे हैं, दोनों प्रोसेस सेम है, बस पर्सपेक्टिव की बात है। जब आप एक कंट्री से निकलोगे तो आप एमिग्रेट कर रहे हो वहाँ से, और जब आप किसी दूसरी कंट्री में आ जाओगे तो आपने इमिग्रेट किया है वहाँ पे। तो यानी अगर मैं इंडिया से जापान गया, then I am emigrating from India and immigrating into Japan. Emigrant का इनिशियल लेटर ई है और एग्जिट का भी इनिशियल लेटर ई होता है, तो आप एग्जिट को एमिग्रेंट से रिलेट कर सकते हैं। सिमिलरली इमिग्रेंट आई से शुरू होता है, जिसे आप इन या इनटू से एसोसिएट कर सकते हो। ज़्यादातर एमिग्रेट वर्ब के साथ प्रेपोजिशन फ्रॉम का यूज़ होता है और इमिग्रेट वर्ब के साथ इनटू का यूज़ होता है। So that's the whole deal about emigrant and immigrant. Tourist बताने की ज़रूरत नहीं, और settler is a person और थिंग that settles, इन दो वर्ड्स को छोड़ के हम आगे चलते हैं। Next word means a person who journeys from place to place. थोड़ी ही देर पहले बताया था मैंने, द आंसर इज आइटिनरेंट। ऐसा इंसान जो प्लेस टू प्लेस ट्रैवल करता रहता है। क्वैक फॉर्मल मीनिंग में डक की आवाज़ ही होती है, इसलिए ये ऑप्शन इररिलेवेंट था। आइटिनररी अच्छा वर्ड है, काफ़ी यूज़ भी होता है। इसका मतलब होता है किसी जर्नी का एक डिटेल्ड प्लान या कभी-कभी ब्रीफ प्लान भी, कि कहाँ कहाँ पे जाना है और उससे related information. So itinerary is a plan of journey and itinerant is a person who journeys from place to place. Iterate मतलब होता है कोई काम फिर से करना, और जो काम फिर से किया जाता है वो इटरेशन कहलाता है। Question for word number 24 is one word which signifies the fear of closed spaces. इसकी वजह से लिफ्ट या फिर क्रैम्प्ड अप स्पेसेस में जाने से डर लगता है। The answer obviously is claustrophobia, क्योंकि क्लोजोफोबिया और लिफ्टोफोबिया को तो देख के ही समझ आ रहा है कि ऐसे कोई वर्ड्स नहीं होते हैं। क्लस्टरोफोबिया जैसा भी कोई वर्ड नहीं होता। So claustrophobia is the phobia relating to small and narrow spaces. The next word on the list is audacious. काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है, एज अ क्वेश्चन छः सात बार ही पूछा गया है, लेकिन देखने को उससे भी ज़्यादा बार मिलता है। इसको भी दो कॉनोटेशंस में यूज़ किया जाता है। जब अच्छे सेंस में बोला जाए तो इसका मतलब बहादुर होता है, और जब बुरे सेंस में बोला जाए तो इसका मतलब बोल्ड और थोड़ा ऑफेंसिव या बेशर्मी से भरा हुआ होता है। आपको सिनोनिम बताना था, इसलिए इसका आंसर बोल्ड होगा। Next word is perilous. Easy सा वर्ड है, सिनोनिम बताना है आपको। पेरिलस का मतलब होता है बहुत ही रिस्की या डेंजरस, इसलिए दिए गए ऑप्शंस में से इसका आंसर हैजार्डस हो जाएगा। जो भी वर्ड्स मैं बता रहा हूँ आप वीडियो पॉज करके उन वर्ड्स को नोट जरूर करते जाइएगा। Word number 27 means concluding part of a literary work. इसका आंसर है एपिलॉग। किसी बुक या लिटरेरी वर्क के एंड में कंक्लूडिंग टेक्स्ट या स्पीच को एपिलॉग कहते हैं। प्रोलॉग जस्ट इसका ऑपोजिट है, जो कि इंट्रोडक्टरी पार्ट होता है किसी लिटरेरी वर्क में। बिब्लियोग्राफी ग्रीक वर्ड्स बिब्लियन और ग्राफिया से बना है। बिब्लियोग्राफी बुक्स की हिस्ट्री, कंपैरिजन, क्लासिफिकेशन वगैरह की स्टडी को कहते हैं, या फिर किसी सिमिलर टॉपिक्स पे बुक्स की लिस्ट को कहते हैं, या फिर जैसे मैंने शुरू में बिब्लियोग्राफी प्रेजेंट की थी वैसे ही जिन जिन सोर्सेज का यूज़ हुआ है कुछ लिखने में उनको क्रेडिट देने को बिब्लियोग्राफी कहते हैं। आप अपनी बुक्स उठा के देखिएगा, उन बुक्स को लिखने में जहाँ जहाँ से ऑथर को हेल्प मिली है वो बिब्लियोग्राफी सेक्शन में दिखेगा आपको। एंड सलीलोक्वी खुद से बातें करना होता है, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। नेक्स्ट वन वर्ड का क्वेश्चन है one who loves books.
देख के ही समझ आ रहा है कि इसका आंसर बिब्लियोफाइल है। ये वर्ड बिब्लियन और फाइलॉस से बना है और इसका मतलब होता है कोई ऐसा इंसान जिसे बुक्स कलेक्ट करना और पढ़ना बहुत पसंद हो। नेक्स्ट ऑप्शन है स्कॉलर, जिसका मतलब स्टूडेंट होता है। अगला ऑप्शन बिब्लियोमेनियक है, इसमें भी रूट वर्ड बिब्लियन हमें दिख रहा है। बिब्लियोमेनियक बिब्लियोफाइल से भी ज़्यादा ऑब्सेस्ड होता है बुक्स को लेके। एंड थियोसॉफिस्ट वो है जो स्पिरिचुअली सब कुछ जान गया हो और पुनर्जन्म में विश्वास रखता हो। काफ़ी एब्स्ट्रैक्ट और ऑब्सक्यूर सा मतलब है इसका। अगले वर्ड पे आते हैं। बताइए Dictionary लिखने वाले को क्या कहते हैं? आप मत बताइए, मैं बताता हूँ। Dictionary कंपाइल करने वाले को लेक्सिकोग्राफर कहते हैं। कीमती स्टोन्स को काटने, तराशने और चमकाने वालों को लैपिडिस्ट कहते हैं। लैंग्वेजेस की अच्छी समझ रखने वाले या फिर पॉलीग्लॉट को लिंग्विस्ट कहते हैं। मैप्स बनाने वालों को कार्टोग्राफर कहते हैं और कल से पक्का पढ़ूंगा कहने वालों को स्टूडेंट्स कहते हैं। थर्टीएथ वर्ड है लग्जूरिएंट और आपको इसका सिनोनिम बताना है। देखिए, सोचिए और बताइए कि क्या होगा इसका आंसर। अगर आपको लग रहा है इसका आंसर रिच है तो आप गलत हैं, इसका आंसर रिच नहीं है एंड स्पेशली वो अमीरी वाला रिच तो बिल्कुल ही नहीं है। Abundant is the right answer. अगर आप रिच के क्वांटिटेटिव प्लेंटीफुल वाले मीनिंग की बात कर रहे हैं तो आप सही सोच रहे हैं, लेकिन फिर भी अबंडेंट ज़्यादा एप्ट आंसर है। लग्जूरिएंट का मतलब होता है घना, प्लेंटीफुल या एम्पल। जनरली पेड़ पौधों के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे किसी गार्डन में बहुत सारे पेड़ पौधे हैं तो उसे लग्जूरिएंट गार्डन कह सकते हैं। इसका रिलेशन लग्जरी और अमीरी से नहीं है। Merriam-Webster में इसका एक मतलब लग्जरी से रिलेटेड भी दिया है, लेकिन वो बाकी प्रोमिनेंट डिक्शनरीज में नहीं है। और वैसे भी लग्जूरिएंट को घनत्व के सेंस में ही यूज़ किया जाता है, तो आप बस इसे अबंडेंस से ही एसोसिएट करिए। तो जो लोग पिछले क्वेश्चन का आंसर रिच ना होने की वजह से उदास हैं, उनके लिए नेक्स्ट वर्ड है ऑपुलेंट, जिसका मतलब रिच होता है, वो भी मॉनेटरी सेंस वाला रिच। लेकिन फिर भी आंसर रिच नहीं पुअर होगा, क्योंकि एंटोनिम बताना था ऑपुलेंट का। इसको कभी-कभी अबंडेंस के सेंस में भी यूज़ करते हैं, लेकिन मेनली इसका मतलब महंगा और रिच ही होता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है और क्योंकि मैं दो बार आपको सलिलोक्वी का मीनिंग बता चुका हूँ तो आपको लग रहा होगा कि इसका आंसर सलिलोक्वी है, लेकिन ऑप्शंस में मोनोलॉग भी है। क्या आपने मोनोलॉग पे ध्यान दिया? एनीवेज, इस क्वेश्चन का आंसर सलिलोक्वी ही है, लेकिन सलिलोक्वी और मोनोलॉग दोनों ही काफ़ी क्लोज वर्ड्स हैं जो कई बार इंटरचेंजेबली भी यूज़ किए जाते हैं, क्योंकि इनके meanings के बीच कोई क्लियर लाइन ऑफ डिस्टिंक्शन नहीं है। बस छोटा सा अंतर ये होता है कि सलिलोक्वी में इंसान जो भी बोलता है वो किसी और को नहीं सुनाना चाहता है, और मोनोलॉग में भी किसी प्ले में या फिर स्टेज में एक इंसान अकेले ही बोलता है, बट वो ऑडियंस या बाकी कैरेक्टर्स को अपनी बात एड्रेस करना चाहता है। इसके अलावा किसी लंबी और बोरिंग सी स्पीच को भी मोनोलॉग कहा जाता है, और डायलॉग दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच की कॉन्वर्सेशन को कहा जाता है, एंड एपिलॉग किसी लिटरेरी वर्क का कंक्लूडिंग पार्ट होता है।
नेक्स्ट वर्ड है आरडीओएस, जिसका आपको सिनोनिम बताना है। यहाँ पे आपको ट्रबलसम और डिफिकल्ट में कंफ्यूजन हो सकती है, लेकिन इसका आंसर डिफिकल्ट होगा। आरडीओएस आप किसी ऐसे टास्क को कहेंगे जिसे करना बहुत मुश्किल हो या फिर बहुत मेहनत लगने वाला काम हो। जैसे ये सौ वर्ड्स का वीडियो बनाना मेरे लिए बहुत ही आर्डियस टास्क था, एकदम ऐसी तैसी हो गई इसे बनाने में। तो आप प्लीज़ इन सारे वर्ड्स को नोट ज़रूर करिएगा क्योंकि बहुत सोच समझ के ये वर्ड्स रखे गए हैं इस वीडियो में। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसा एक और वीडियो बनाऊं नए वर्ड्स के साथ तो नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर इस वीडियो पर रिस्पॉन्स अच्छा हुआ तो मैं एक वीडियो और बनाऊंगा जिसमें वो इंपॉर्टेंट वर्ड्स होंगे जो इस वीडियो से हटा लिए थे मैंने एंड में, और साथ में और भी इंपॉर्टेंट वर्ड्स होंगे SSC exams के लिए। अब चलते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। वर्ड नंबर थर्टी फोर है टायरेड। दिए गए ऑप्शंस में से इसका सिनोनिम है रैंट। टायरेड मतलब होता है गुस्से में आके एक पर्टिकुलर चीज़ के अगेंस्ट बोलते रहना। So essentially tirade is a vehement rant और outburst about something. Next word है लैसिट्यूड। आपको इसका सिनोनिम बताना है। आपके पास दो सेकंड्स और हैं। सो, दिए गए ऑप्शंस में लैसिट्यूड का सिनोनिम है स्लगिशनेस, क्योंकि लैसिट्यूड का मतलब होता है लैक ऑफ एनर्जी, तो थकान और आलस्य का होना लैसिट्यूड कहलाता है। नेक्स्ट वर्ड का मतलब होता है one who walks in sleep. Options है somniloquist, somnolence, somnambulist and insomnia. चारों options Latin root word somnus पे बेस्ड हैं, जिसका मतलब स्लीप होता है, और स्लीप वॉकिंग करने वाले व्यक्ति को सोमनैम्बुलिस्ट कहा जाता है। सोमनोलेंस का मतलब स्लीपी फील करना होता है। इंसोम्निया नींद ना आने को कहते हैं, स्पेशली तब जब बहुत लंबे टाइम से होता चला आ रहा हो ये। एंड सोमनिलोक्विस्ट उसे कहते हैं जो नींद में बातें करता हो। नेक्स्ट वर्ड है साइकोफेंट, जो कि मैंने आपको बताया था ऑप्शंस में स्कूल के चापलूस बच्चों का एग्जाम्पल देके, तो जो अपने फ़ायदे के लिए दूसरों की चापलूसी करता है वो साइकोफेंट कहलाता है। नेक्स्ट वर्ड है एडमोनिश, और दिए गए ऑप्शंस में से इसका सिनोनिम कंडेम होगा, क्योंकि एडमोनिश का मतलब होता है जेंटली वार्निंग देना या डांटना, gently being the keyword. Video बहुत ज़्यादा लंबा ना हो जाए इसलिए मैं हर वर्ड पे रुक नहीं रहा हूँ। आपको अगर कुछ एडिशनल पढ़ना या लिखना है तो आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। The next word means a person who never takes alcoholic drinks. Option ध्यान से देखिए, सारे अच्छे ऑप्शंस हैं। So the answer to this question is teetotaler. Teetotaler उसे कहते हैं जो किसी भी तरह की इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक्स नहीं पीता, ना विस्की, ना बियर, ना चार बोतल वोडका, कुछ भी नहीं। डेरेलिक्ट का एक मतलब होता है अपने ओनर के द्वारा अबैंडन कर दिया गया या फिर होमलेस, और दूसरा मतलब होता है केयरलेस होना या अपनी ड्यूटीज़ को नेग्लेक्ट करना। इंक्रिमिनेट मतलब होता है किसी क्राइम के लिए किसी पे आरोप लगाना या प्रूफ देना, और इंक्रिमिनेटरी इस वर्ब का एडजेक्टिव फॉर्म है। इम्पोस्टर उसे कहते हैं जो कोई और इंसान होने का ढोंग कर रहा होता है, that is one who pretends to be someone else. Fortieth word है लकॉनिक। यहाँ पे इसका सिनोनिम होगा कंसाइज, क्योंकि लकॉनिक का मतलब होता है कम से कम शब्दों का उपयोग किया जाना।
अगले वर्ड का मीनिंग है a remedy for all diseases. आपके लिए हिंट ये है कि इसके आंसर में उस रूट वर्ड का यूज़ है जिसका मतलब ऑल होता है। तो आंसर है पैनासिया, जिसमें रूट वर्ड पैन का यूज़ है विच मीन्स ऑल और एवरीथिंग। पैन रूट वर्ड से बना सबसे रिलेटेबल शब्द 2020 में है पैंडेमिक। पैनासिया किसी ऐसी चीज़ को कहेंगे जो हर तरह की प्रॉब्लम्स या बीमारी से निजात दिला सके। पैनासिया शायद एक बार कोरोना को क्योर कर दे, लेकिन कमेंट्स में like for this comment for that करने वाले लोगों को शायद ही क्योर कर पाएगी। नेक्स्ट अप वर्ड नंबर 42 का मीनिंग होता है स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स, और स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स के लिए वन वर्ड होता है एंटोमोलॉजी। नॉन फोनेटिक प्रोनाउंसिएशन में आप देख सकते हैं कि एम ओ एल पे एम्फेसिस रहेगा, यानी एंटोमोलॉजी। तो एंटोमोलॉजी जूलॉजी की वो ब्रांच है जो इंसेक्ट्स की स्टडी से डील करती है। एटिमोलॉजी, जिसको इस वीडियो में मैं कई बार मेंशन कर चुका हूँ, उसका मतलब होता है वर्ड्स की डेरिवेशन की स्टडी या फिर समय के साथ लैंग्वेजेस और वर्ड्स में जो चेंज आते हैं उनकी स्टडी। इकोलॉजी बायोलॉजी की वो ब्रांच है जो ऑर्गेनिजम्स और एनवायरनमेंट के बीच के इंटरेक्शंस की स्टडी करती है। And anthropology, as we have already discussed, is the study of mankind. अगले वन वर्ड का मीनिंग होता है one who studies election trends. Options आपके सामने हैं, बट हम सीधा एक्सप्लेनेशंस पे आते हैं। सो इलेक्शंस और वोटिंग्स वगैरह की स्टडी को सिफोलॉजी कहा जाता है, और जो इंसान इलेक्शन ट्रेंड्स और वोटिंग को स्टडी करता है उसे सिफोलॉजिस्ट कहते हैं। डेमागॉग का मतलब एक ऐसा लीडर होता है जो पब्लिक के इमोशंस और कंसेप्शंस को जगा के वोट्स जीतने की कोशिश करता है और जिन इश्यूज की सच में बात होनी चाहिए उनकी बात नहीं करता है। हाउएवर एटिमोलॉजिकली डेमागॉग का मतलब लीडर ऑफ द पीपल ही था। समय के साथ इसको बुरे सेंस में यूज़ किया जाने लग गया। यूजेनिस्ट उसे कहते हैं जो ये मानता है कि जिन इंसानों में अच्छी हेरेडिटरी क्वालिटीज़ हैं सिर्फ वही लोग रिप्रोड्यूस करें जिससे फर्दर जनरेशन्स में बुरे ट्रेट्स ना पास हों। और पेडागॉग का ब्रॉडली मीनिंग होता है एक स्ट्रिक्ट रूढ़वादी teacher. Yet again etymologically pedagogue का भी मतलब सिर्फ एक टीचर ही हुआ करता था, लेकिन समय के साथ ये भी बुरे सेंस में यूज़ किया जाने लगा। नेक्स्ट वर्ड का मीनिंग है सिर्फ पैसों के लिए काम करना। ये वर्ड मैं दो बार ऑलरेडी बता चुका हूँ, इसलिए सीधा एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Mercenary is an adjective which means working just for the sake of money. Fastidious का मतलब होता है ऐसा इंसान जिसे खुश करना बहुत मुश्किल हो, यानी ऐसे लोग जिनके लिए कोई भी काम सेटिस्फैक्टरी ढंग से नहीं हुआ हो। For example Indian parents and शादी में आए फूफा। ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा लोग कहते हैं, specially comedians. Moving on, next option is emissary, जिसका मतलब कोई ऐसा एजेंट होता है जो किसी काम या सीक्रेट मिशन पे गया हो। Last option is business like, which means business like, यानी बिजनेस के नज़रिए से एफिशिएंट और प्रैक्टिकल। वर्ड नंबर 45 है इंसेसेंट। दो थोड़े से सिमिलर ऑप्शंस हैं, रेगुलरली और कंटिन्यूअसली। और अगर आप इनडिस्क्रीटली में आए हुए डिस्क्रीट को दूसरी स्पेलिंग वाला डिस्क्रीट समझ रहे हैं तो आप उसमें भी कंफ्यूज हो सकते हैं। Anyways the correct answer is continuously, because incessant का मतलब होता है नॉन स्टॉप या बिना किसी रुकावट के। Next word means a person learning a trade under someone.
फिर से ऑप्शन सारे क्लोज ही हैं, but the correct answer is apprentice, which means a person who is working for someone to learn a skill, trade और समथिंग एल्स। असिस्टेंट किसी को असिस्ट करता है यानी हेल्पर होता है, और जिसको वो हेल्प करता है वो उससे लोअर रैंक पे होता है। सेक्रेटरी एक ऐसा ऑफिशियल होता है जो किसी पर्टिकुलर इंसान के लिए उसके रिकॉर्ड्स और बाकी काम देखता है, और लैकी का मतलब सर्वेंट होता है। फोर्टी सेवेंथ वर्ड है एनिग्मा। इसका सिनोनिम होगा रिडल, क्योंकि एनिग्मा ऐसी सिचुएशन को कहते हैं जो बहुत मिस्टीरियस और पजलिंग हो, यानी ऐसी सिचुएशन जिसे समझ पाना मुश्किल हो, उसे एनिग्मा कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कैकोफनी, जिसका आपको एंटोनिम बताना है। और अगर आप थोड़ा ध्यान दें तो आप देख सकते हैं कि तीन वर्ड्स इसमें सिमिलर हैं, यानी चौथा वर्ड ही इसका एंटोनिम होगा, और वो वर्ड है harmony, because cacophony by etymology means bad और हार्श साउंड। सो कोई भी बेकार साउंड, नॉइज या ढिंचक पूजा के गानों को कैकोफनी कहते हैं। फोर्टी नाइन्थ वर्ड है एक्सेंट्रिक। इसका एंटोनिम पूछा गया है, आपके पास दो सेकेंड्स हैं। So the correct answer is normal, because eccentric means something odd और अनयूजुअल, यानी कुछ अजीब और नॉर्मली होने वाली चीज़ों से अलग होने को एक्सेंट्रिक कहा जाता है। जैसे अगर कोई न्यूज़ चैनल कायदे की न्यूज़ दिखाने लग जाए तो वो एक एक्सेंट्रिक चैनल कहलाएगा, क्योंकि सारे न्यूज़ चैनल्स फालतू के बेसलेस न्यूज़ ही दिखा रहे हैं, तो सबको वही कचरा देखने की आदत हो गई है, इसलिए कायदे की न्यूज़ दिखाने वाला चैनल एक्सेंट्रिक हो जाएगा। फिफ्टीएथ वर्ड है वैसिलेट, जिसके दिए गए ऑप्शंस में से सिनोनिम होगा वेवर, क्योंकि वैसिलेट का मतलब होता है ऑसिलेट या फ्लक्चुएट करना, फिजिकली भी और मेंटली थॉट्स या डिसीजंस का फ्लक्चुएट करना भी। जैसे मैं ये नहीं डिसाइड कर पा रहा कि अभी यूनिवर्सिटी एग्जाम्स के लिए पढ़ूं या competitive exams के लिए, क्योंकि पता नहीं यूनिवर्सिटी एग्जाम्स होंगे भी कि नहीं। So I am vacillating between these two thoughts constantly. Now next word है एडवर्सिटी। काफ़ी ईजी वर्ड है ये, जिसका इन चारों ऑप्शंस में से एंटोनिम है प्रॉस्पेरिटी, बिकॉज एडवर्सिटी का मतलब होता है बहुत डिफिकल्ट या अनफेवरेबल कंडीशन। जैसे कोरोना फैलने के बाद से daily wage workers continuous adversity face कर रहे हैं। नेक्स्ट वर्ड का मीनिंग है कोई ऐसी जॉब जिसमें सैलरी बहुत ज़्यादा हो बट काम बहुत कम करना पड़े। बेसिकली इंडियंस का गवर्नमेंट जॉब्स के प्रति एक्सपेक्टेशंस या रवैया। So the answer is sinecure. Sinecure एक ऐसी जॉब है जिसमें सैलरी बहुत ज़्यादा होती है और काम बहुत कम। ऑम्बड्समैन उस गवर्नमेंट ऑफिशियल को कहते हैं जो बाकी सरकारी ऑफिसर्स और सरकारी एजेंसीज के अगेंस्ट पब्लिक द्वारा की गई कंप्लेंट्स की इन्वेस्टिगेशन करता है। ट्रस्टी ऐसे इंसान को कहते हैं जिसको कोई इंसान या ऑर्गेनाइजेशन ट्रस्ट करके अपने फाइनेंशियल और दूसरे मैटर्स की अथॉरिटी देती है। ऑनररी कोई ऐसी पोस्ट होती है जो बस ऑनर के लिए दे दी जाती है, जिसके रिसिपिएंट को ना सैलरी मिलती है और ना कुछ काम करना पड़ता है। अगला वर्ड है प्रोफाउंड और आपको इसका एंटोनिम बताना है। प्रोफाउंड का मतलब होता है बहुत ही डीप और मीनिंगफुल होना या फिर लिटरली डीप होना। हमें एंटोनिम बताना था, इसलिए दिए गए ऑप्शंस में सुपरफिशियल इसका एंटोनिम है। आई एम सॉरी अगर पीछे से कंस्ट्रक्शन वर्क्स की आवाज़ आ रही हो तो। अगला वर्ड है इनएडवर्टेंट और आपको इसका सिनोनिम बताना है। आपके पास दो सेकंड्स हैं।
तो इनएडवर्टेंट का मतलब होता है अनइंटेंशनल, यानी जानबूझ के ना किया गया काम। इसका मतलब ध्यान ना देना भी होता है। अगला वर्ड है ग्रिगेरियस। अनअट्रैक्टिव, अनसोशिएबल, अनग्रेटफुल और अनसिम्पैथेटिक में से आपको इसका एंटोनिम बताना है। ग्रिगेरियस का मतलब एक्सट्रोवर्टेड या सबसे घुल मिल के रहना होता है। तो ग्रिगेरियस लोग वो होते हैं जिन्हें भीड़ वगैरह से दिक्कत नहीं होती और लोगों से मिलना जुलना जिन्हें पसंद होता है। नेक्स्ट वर्ड है इफेमेरल, जिसका एंटोनिम आपको बताना है। और अगर आप ऑप्शंस ध्यान से देखें तो आप समझ जाएंगे कि इफेमेरल मतलब होता है बहुत थोड़ी देर के लिए लास्ट करना, यानी ट्रांजिएंट और शॉर्ट लिव्ड। फॉर एग्जाम्पल, हमारी पढ़ने की इच्छा। वर्ड नंबर 57 का मीनिंग होता है वायलेशन ऑफ समथिंग होली और सेक्रेड। इसका आंसर है सैक्रिलेज। किसी पवित्र और सेक्रेड चीज़ की डिसरिस्पेक्ट करना या फिर ऐसे किसी काम में उल्लंघन करने को सैक्रिलेज कहते हैं। किसी अनएक्सेप्टेबल चीज़ करने या बोलने के नाउन फॉर्म को प्रोफेनिटी बोलते हैं। सरकार के प्रति गुस्सा या रिबेलियन सिडिशन कहलाता है, जैसे अभी सुशांत सिंह राजपूत के केस में महाराष्ट्र गवर्नमेंट की पोजीशन है। स्लैंडर का मतलब होता है किसी की इमेज गिराने के लिए कोई झूठी रिपोर्ट या स्टेटमेंट का बोला जाना। नेक्स्ट वर्ड का मीनिंग है words uttered impiously about God. इसका आंसर है ब्लास्फेमी। ब्लास्फेमी का मतलब होता है भगवान के अगेंस्ट कुछ बोलना या फिर उनका मजाक उड़ाना। एमोरल एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है किसी चीज़ का मॉरली करेक्ट होने या ना होने से फ़र्क ना पड़ना, या फिर ना तो मॉरली करेक्ट होना और ना ही इनकरेक्ट होना। प्रीवेरिकेट इज अ वर्ब जिसका मतलब होता है सच से गुमराह करना, जैसे मुंबई पुलिस सुशांत के मर्डर को सुसाइड दिखा के कर रही है। प्रीपॉन्डरेट का मतलब होता है लिटरली या फिगरेटिवली भारी पड़ना। The next word means stealing of ideas और राइटिंग्स ऑफ समवन एल्स। इसका आंसर है प्लेजियरिज्म, जिसका मतलब है किसी और के वर्क को कॉपी करके अपने काम की तरह शो करना। ऑटिज्म बच्चों की एक बीमारी है जिससे कई फिजिकल, मेंटल और सोशल डिसऑर्डर्स डेवलप हो जाते हैं बच्चों में। स्केप्टिसिज्म का मतलब डाउटफुल एटीट्यूड होता है और मेस्मरिज्म ब्रॉडली हिप्नोसिस को कहते हैं। The sixtieth word is defer. आसान सा वर्ड है ये और कई बार पूछा गया है, आपको इसका सिनोनिम बताना है। So the answer is postpone. Defer का मतलब होता है पोस्टपोन कर देना, यानी कि बाद के लिए टाल देना। नेक्स्ट वर्ड है डेफरेंस और आपको इसका सिनोनिम बताना है। Options are sympathy, respect, flattery and indifference. And the answer is respect. Deference मतलब होता है किसी दूसरे की बात का आदर करना, स्पेशली उम्र का लिहाज करते हुए बड़ों की बात मानना। Next word signifies a political leader appealing to popular desires and prejudices. इसकी बात हम कर चुके हैं एंड इस क्वेश्चन का आंसर है डेमागॉग। डेमागॉग ऐसे लीडर्स होते हैं जो कोई रैशनल बात या सही आइडियाज़ रखने के बजाय लोगों के इमोशंस को जगाते हैं या फिर उनके प्री कंसीव्ड नोशंस की बातें करके सपोर्ट जीतने की कोशिश करते हैं। टायरेंट का मतलब होता है बहुत ही क्रूअल और निर्दयी रूलर, जिस पे किसी भी तरह की कोई रिस्ट्रेंस ना हो। पॉपुलरिस्ट एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब है कुछ ऐसा जो जनरल मासेज के लिए बना हो, यानी ज़्यादातर ऑडियंस के लिए सूटेबल हो। और डिक्टेटर आपको पता ही है, कोई ऐसा रूलर जिसको चेक में रखने के लिए कोई दूसरी पावर ना हो, यानी मोनार्क की ही तरह बट हेरिडेटरी सक्सेशन से पावर में ना आया हो जो।
अगले वर्ड का मतलब होता है someone who collects old and new coins, and the answer is numismatist, which we have already discussed. It means coins, bank notes या इस तरह की चीज़ों को कलेक्ट करने वाला या इनकी स्टडी करने वाला एक इंसान। फिलैटलिस्ट भी हमने देखा था, जिसका मतलब होता है स्टैम्प्स वगैरह कलेक्ट करने वाला एक व्यक्ति। आर्कियोलॉजिस्ट वो होता है जो प्री हिस्टोरिक लोगों और उनके कल्चर्स की साइंटिफिक स्टडी करता है, एंड ऑर्निथोलॉजिस्ट वो होता है जो चिड़ियों की स्टडी करता है। अगले वन वर्ड का मतलब होता है the act of setting free from bondage of any kind. इसका आंसर है इमेंसिपेशन, विच मीन्स किसी भी तरह की रिस्ट्रिक्शंस या कैद से छुटकारा पाना। इरेडिकेशन मतलब होता है कंप्लीट रिमूवल और डिस्ट्रक्शन। इंडेमनिटी का मतलब होता है किसी डैमेज या लॉस का इंश्योरेंस। एंड एमिग्रेशन मतलब अपनी कंट्री छोड़ के कहीं और रहने चले जाना। सिक्सटी फिफ्थ वर्ड है डिटेस्ट। आपको इसका एंटोनिम बताना है और आप बोलेंगे तब भी मैं सुन नहीं पाऊंगा, इसलिए मैं ही बताता हूँ कि इसका एंटोनिम है अडोर, क्योंकि डिटेस्ट का मतलब होता है बहुत ज़्यादा डिसलाइक करना या घृणा रखना। नेक्स्ट वर्ड है इडियोसिंक्रेसी। जनरलिटी और सैनिटी में आप कंफ्यूज हो सकते हैं, बट इसका एंटोनिम जनरलिटी होगा, बिकॉज इडियोसिंक्रेसी मीन्स कोई ऐसी आदत या कैरेक्टरिस्टिक फीचर जो कि बहुत अजीब या बिजार हो, जैसे मुझे खीर में टोमेटो केचप डालना पसंद है, खैर वो तो सबको ही पसंद होता है। The next one word means a person who is out to destroy the government and the answer is anarchist. Anarchist ऐसा इंसान होता है जिसे किसी भी तरह की गवर्नमेंट या ऑर्डर नहीं चाहिए होता है और जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट और लॉ को डिस्ट्रॉय करना चाहता है। नक्सलाइट वेस्ट बंगाल से ओरिजिनेट हुए जो नक्सली लोग हैं उन्हीं के मेंबर को कहते हैं। ऑटोक्रेट ऐसे इंसान को कहते हैं जो अकेला बिना किसी और के कंट्रोल के रूल कर रहा हो, यानी मोनार्क और डिक्टेटर दोनों ही ऑटोक्रेट होते हैं। और मोनार्किस्ट वो होता है जो मोनार्की को सपोर्ट करता है। The next word is predilection, जिसका एंटोनिम दिए गए ऑप्शंस में से डिसलाइक है, क्योंकि प्रीडिलेक्शन मतलब होता है प्रेफरेंस, बायस या फिर किसी पर्टिकुलर चीज़ को पसंद करना। Moving on, the next word means a person who breaks the established traditions and images and the answer is iconoclast. यानी ऐसा इंसान जो जनरली एक्सेप्टेड बातों का विरोध करता है क्योंकि वो बातें बेसलेस या सुपरस्टिशियस होती हैं। फैनेटिक किसी ऐसे इंसान को कहते हैं जो किसी पर्टिकुलर चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा उत्साहित रहता है। फिलोजिनिस्ट ऐसे इंसान को कहते हैं जो विमेन को एडमायर करता है या फिर पसंद करता है। और फेटलिस्ट उसे कहते हैं जो ये मानता है कि नसीब में जो लिखा होता है वही होता है। वर्ड नंबर सेवेंटी का मीनिंग होता है a person in his seventies, जिसका आंसर है सेप्चुआजेनेरियन। सत्तर से अस्सी साल के इंसान को सेप्चुआजेनेरियन कहते हैं और जो इंसान सिक्सटीज़ में हो उसे सेक्साजेनेरियन कहते हैं। And it's sexagenarian not hexagenarian. Similarly eighties की एज में जो इंसान होता है वो ऑक्टाजेनेरियन और जो नाइन्टीज़ में होता है वो नॉनाजेनेरियन कहलाता है। नाउ अगर आपने एज ऑफ एम्पायर्स खेला हो तो शायद आपको पता होगा कि सौ लोगों की रोमन आर्मी को सेंचुरी कहते हैं और उसके कमांडर को सेंचुरियन कहते हैं। सेंटेनेरियन का मतलब या तो सौ साल जीना होता है या फिर सौ साल से रिलेटेड होना। पेट्रियार्क किसी फैमिली या ट्राइब के मेल हेड या मुखिया को कहते हैं। एंड कीप इन माइंड कि पेट्रियार्की का न्यूट्रल और नेगेटिव दोनों ही सेंस में यूज होता है, बट पेट्रियार्क सिर्फ न्यूट्रल है। इसका मतलब मियरली फैमिली का मेल हेड होता है। अगला वर्ड है erudite and you have to find its antonym. The antonym of erudite among the following options is unscholarly. Erudite का मतलब बहुत नॉलेजेबल और पढ़ा लिखा हुआ होता है, so it means well educated.
Word number 72 का मतलब होता है एग्जिस्टिंग और living at the same time, और इसका आंसर होगा कंटेम्प्रेरी। कंटेम्प्रेरी का मतलब होता है सेम टाइम पीरियड में बिलोंग करने वाले लोग या फिर सेम टाइम पीरियड के कोई भी और चीज़। For example, Newton's discovery of calculus was contemporary with that of Leibniz, क्योंकि लेट सेवनटीन सेंचुरी में दोनों ने इंडिविजुअली बट साइमल्टेनियसली कैलकुलस को डिस्कवर किया था। रिसेंट और मॉडर्न आपको पता ही है, एंड कंपैट्रियट का मतलब देशवासी होता है। Moving on, the next word is obstinate. You are asked to choose an antonym and आपके पास दो सेकंड्स हैं। तो इसका एंटोनिम होगा डोसाइल, जिसका मतलब सबमिसिव होता है, और ऑब्स्टिनेट का मतलब ढीठ होता है, यानी कितने भी आर्ग्यूमेंट्स या लॉजिकल रीजंस दिए जाने के बाद भी अड़े रहना। जैसे मुंबई पुलिस सुशांत के केस में सिर्फ अपनी ही ज्यूरिसडिक्शन रखना चाहती है। अगला वर्ड है लेथार्जिक। काफ़ी इजी वर्ड है। दिए गए ऑप्शंस में से इसका सिनोनिम होगा लेजी, क्योंकि लेथार्जिक का मतलब होता है लैक ऑफ एनर्जी और sluggishness. The next word is venial. आपको इसका एंटोनिम बताना है और इसका एंटोनिम होगा अनपार्डनेबल, क्योंकि वीनियल का मतलब होता है फॉरगिवेबल। जैसे मैंने वर्ड नंबर 43 में सिफोलॉजिस्ट की जगह सिफोलॉजी का प्रोनाउंसिएशन लिख दिया है। वर्ड नंबर 63 में इनएडवर्टेंटली मैंने एक ओ को कैपिटल कर दिया और वर्ड नंबर 64 में गलती से लास्ट ऑप्शन एमिग्रेशन की मीनिंग की जगह एमिग्रेंट की मीनिंग लिख दी है। तो आप ये कह रहे हैं कि 100 वर्ड्स के डिस्क्रिप्शन लिखने में इतनी गलतियां तो चलती ही हैं और ये एक वीनियल सी मिस्टेक है, इसलिए आपने मुझे माफ़ कर दिया। धन्यवाद, आप बहुत अच्छे इंसान हैं। The next word on the list is sporadic and दिए गए ऑप्शंस में से इसका सिनोनिम है ओकेजनल। स्पोरेडिक का मतलब होता है किसी चीज़ का इरेगुलर टाइम इंटरवल्स में होना। वर्ड नंबर 77 है स्क्वांडर। बहुत यूज होता है ये वर्ड, आपको इसका मीनिंग ना पता हो तो आप नोट ज़रूर कर लीजिएगा। ऑप्शंस में से इसका एंटोनिम है स्किम्प, जिसका मतलब कटिंग कॉर्नर्स होता है, और स्क्वांडर का मतलब होता है पैसे बर्बाद करना या किसी चीज़ को केयरलेसली स्पेंड करना। और वर्ड नंबर 20 जो कि प्रोडिगल था, उसका भी सिमिलर मीनिंग ही होता है, बस फर्क यह है कि स्क्वांडर वर्ब है। नेक्स्ट वर्ड इज मीगर। इसका एंटोनिम बताना है आपको, और आप अभी प्लेंटीफुल और न्यूमरस में कंफ्यूज हो गए एक सेकंड के लिए, लेकिन फिर आपने सोचा कि इसका आंसर प्लेंटीफुल ही है, तो आपने बिल्कुल सही सोचा। मीगर मतलब होता है डिफिशिएंट इन अमाउंट या फिर स्कार्स, इसलिए इसका एंटोनिम प्लेंटीफुल ही होगा। वर्ड नंबर 79 है कंस्पिक्यूअस। ऑप्शंस बहुत ही प्यारे से हैं, आपको सारे ऑप्शंस के मतलब भी पता है, इसलिए आप समझ गए होंगे कि इसका सिनोनिम है एपेरेंट। कंस्पिक्यूअस मतलब होता है नोटिसेबल या ध्यान खींचने वाला। जैसे अगर आप अपने आगे के बाल नारंगी करा के चौड़े होके चलेंगे तो सबकी नज़र आप पे ज़रूर जाएगी, क्योंकि आपके बाल और चाल दोनों ही कंस्पिक्यूअस हैं। The next word is illicit. तुरंत देखते ही समझ आ रहा है कि इसका एंटोनिम लॉफुल होगा, क्योंकि इलिसिट का मतलब होता है इलीगल या अनऑथोराइज्ड। इतना आसान वर्ड भी 8 बार पूछा गया है, तो आप ये सब वर्ड्स मिस मत करना। इस वीडियो को सिर्फ देखते रहने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, आपके पास एक कॉपी और पेन ज़रूर होना चाहिए इस वीडियो को देखते वक्त। और आपको जो भी वर्ड ना आता हो आप वीडियो को पॉज करके उसे लिखते रहिए। सिर्फ वीडियो को देखते रहने से आपको ज़्यादा से ज़्यादा बस 10-15 वर्ड ही याद होंगे, आपको इन सारे वर्ड्स को लिखना है और फिर पाँच, दस या पंद्रह दिन में सबको याद कर डालना है, क्योंकि ये सारे वर्ड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और जब ये सारे वर्ड्स आपको याद हो जाएंगे तब आप इस वीडियो को एक बार फिर से देखिएगा, तो जो वर्ड्स आपने नहीं नोट किए हैं आप उनको भी अच्छे से रिकलेक्ट कर पाएंगे और बाकी लिखे हुए वर्ड्स का रिविजन तो होगा ही। अगला वर्ड है मैलिस और दिए गए ऑप्शंस में से इसका एंटोनिम है गुडविल, क्योंकि मैलिस का मतलब होता है बुरे इंटेंशंस का होना और किसी को भी किसी तरह का नुकसान पहुंचाने की इच्छा रखना। वर्ड नंबर 82 है एनिमोसिटी। इसका मीनिंग हल्का सा सिमिलर है मैलिस से और इसका एंटोनिम है लव, क्योंकि एनिमोसिटी मतलब होता है किसी चीज़ या इंसान के प्रति एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग फीलिंग ऑफ हेट्रेड का होना। फॉर इंस्टेंस, जितना लोग लोगन पॉल और जेक पॉल को राइटफुली हेट करते हैं उतना नापसंद करना किसी चीज़ को। अगला वर्ड है निफेरियस और इसका सिनोनिम है विकेड, बिकॉज निफेरियस एडजेक्टिव का मतलब बहुत ही ईवल या एट्रोशियस होता है। ये शब्द आप सुशांत के मर्डरर्स को डिफाइन करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड इज अब्सीन, जिसका सिनोनिम होगा इंडिसेंट, क्योंकि अब्सीन का मतलब इनअप्रोप्रिएट, मॉरली अनएक्सेप्टेबल या ऑफेंसिव होता है। अगला शब्द है एबरेशन और दिए गए ऑप्शंस में से इसका सिनोनिम है डीविएशन, बिकॉज एबरेशन मतलब सही या नॉर्मल चीज़ से डीविएट होना होता है या भटकना होता है। हो सकता है आपने ऑप्टिक्स में स्फेरिकल एबरेशन और क्रोमेटिक एबरेशन जैसे शब्द पढ़े हो तो आपको इसका मीनिंग जल्दी समझ आ गया हो। वर्ड नंबर 86 इज सेंसर और दिए गए ऑप्शंस में से इसका सिनोनिम है क्रिटिसाइज। सेंसर मतलब होता है बहुत बुरी तरह निंदा करना या गलतियां ढूंढ के इल्जाम लगाना। नेक्स्ट वर्ड इज ट्रैंक्विल। आपको इसका सिनोनिम बताना है और अगर आपको ट्रैंक्विलाइजर्स पता हो तो आप गेस कर पाएंगे कि इसका सिनोनिम पीसफुल है। ट्रैंक्विल मतलब होता है किसी भी डिस्टर्बिंग इमोशन का ना होना या काम रहना। नेक्स्ट वर्ड इज कंप्लेसेंट और दिए गए ऑप्शंस में से इसका सिनोनिम सेटिस्फाइड होगा। कंप्लेसेंट मतलब सेटिस्फाइड होता है, लेकिन इसे कम में भी सेटिस्फाइड रहने के सेंस में भी यूज़ किया जाता है और कभी-कभी इसको भ्रम में रहने के सेंस में भी यूज़ किया जाता है। Next word is frugality and given options में से इसका एंटोनिम है प्रोडिगैलिटी, जिसका मतलब दो बार बताया है मैंने आपको, और फ्रुगैलिटी का मतलब होता है पैसों का सोच समझ के इस्तेमाल करना और वहीं खर्च करना जहाँ पे ज़रूरत हो। वर्ड नंबर 90 का मतलब है a person leading life of strict self discipline. आपको पता है कि इसका आंसर एसेटिक है, क्योंकि मैं ऑलरेडी तीन बार बता चुका हूँ ये आपको। तो एसेटिक कम से कम संसाधनों में साधुओं जैसे जीवन बिताने वाले को कहते हैं। Hedonist is one who thinks sensual pleasure is the chief good. Disciplinarian वो होता है जो दूसरों को डिसिप्लिन में रखे। ये मत सोचिएगा कि डिसिप्लिनेरियन वो है जो खुद डिसिप्लिन में रहे, वो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। मीनिंग ये है कि जो दूसरों को ज़बरदस्ती डिसिप्लिन में रहने को कहे, जैसे प्राइमरी टीचर्स छोटी-छोटी बातों में टोकती रहती हैं बच्चों को, वैसे। एसोटेरिक भी मैं बता चुका हूँ, ऐसा कुछ जो मासेज की समझ में आना मुश्किल हो।
Word number 91 है एस्पियोनेज, जिसका सिनोनिम है स्पाइंग, बिकॉज एस्पियोनेज का मतलब होता है गवर्नमेंट द्वारा स्पाइज का भेजा जाना दूसरे देशों में उनके पॉलिटिकल और मिलिट्री सीक्रेट्स जानने के लिए। Word number 92 is obdurate. दिए गए ऑप्शंस में से इसका सिनोनिम स्टबर्न होगा, क्योंकि इसका मतलब या तो इनसेंसिटिव होता है या फिर जिद्दी और ढीठ होता है। So it broadly means insensitive और stubborn. Next word is irascible और आपको इसका सिनोनिम बताना है। तीन काफ़ी क्लोज से ऑप्शंस हैं, बट सही आंसर है इरिटेबल। इरेसिबल का मतलब होता है शॉर्ट टेम्पर्ड, यानी बहुत आसानी से गुस्सा आ जाना। Word number 94 is felicity और दिए गए ऑप्शंस में से इसका सिनोनिम ब्लिस होगा, क्योंकि फेलिसिटी मतलब होता है a state of great happiness, यानी बहुत ज़्यादा खुश रहने की स्टेट को फेलिसिटी कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कंजेक्चर और गिवन ऑप्शंस में से कंजेक्चर का सिनोनिम है गेस, क्योंकि कंजेक्चर का मतलब होता है बिना सफिशिएंट बेसिस के कोई ओपिनियन फॉर्म कर लेना। वर्ड नंबर 96 का मीनिंग होता है opinion contrary to accepted doctrines, specially against a religion. Options में दिख रहे चारों शब्द काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर है हरसी। सो नॉर्मली जो रिलीजियस प्रथाएं और बातें मानी जाती हैं उनसे अलग या उनके अगेंस्ट किसी बिलीफ को हरसी कहते हैं और जिसके ऐसे थॉट्स होते हैं वो हरेटिक कहलाता है। डिसेक्रेशन का मतलब होता है कोई ऐसा एक्ट या स्टेटमेंट जो किसी पवित्र मानी जाने वाली चीज़ को अपवित्र कर दे। यही सेम मतलब सैक्रिलेज का भी होता है। और ब्लास्फेमी भगवान के अगेंस्ट कुछ बुरा भला कहने को कहा जाता है। वर्ड नंबर 97 है कोक्स, जिसके दिए गए ऑप्शंस में से एंटोनिम है डिसुएड, क्योंकि कोक्स का मतलब होता है बहला फुसला के कोई अपना काम करवा लेना, यानी कि जेंटली परसुएड करना। नेक्स्ट वर्ड है टैसिटर्न और आपको इसका सिनोनिम बताना है। टैसिटर्न का सिनोनिम होगा रेटिसेंट, क्योंकि टैसिटर्न का मतलब होता है ज़्यादा बातें ना करना और शांत रहना। वर्ड नंबर 99 है इम्पेकेबल। काफ़ी बार पढ़ा और सुना होगा आपने। इम्पेकेबल का सिनोनिम है फ्लॉलेस, बिकॉज इम्पेकेबल का मतलब एब्सोल्युटली परफेक्ट होता है, यानी कि कोई भी कमी ना होना। And now the final word of the list is abrogate और दिए गए ऑप्शंस में से इसका सिनोनिम है एबॉलिश, क्योंकि एब्रोगेट का मतलब होता है ऑफिशियली किसी चीज़ को एंड कर देना या एबॉलिश कर देना। So that's it for this video. अगर आपने इन सब वर्ड्स को सही से नोट किया है और आप इन्हें अगर याद कर लेते हैं तो आपके एग्जाम्स में पक्का इन सौ में से पाँच छः वर्ड्स तो आएंगे ही। और ये मैं सिर्फ आपके एग्जाम की बात कर रहा हूँ, पूरी शिफ्ट्स मिला के देखें तो इसमें से लगभग बीस पच्चीस वर्ड आते हैं हर बार। सिर्फ आपकी ही टीयर वन और टीयर टू की शिफ्ट्स मिला के इसके अंदर से आपको चार पाँच वर्ड देखने को मिल जाएंगे। और वोकैब में आपको पता ही है सौ वर्ड्स में से अगर पाँच वर्ड्स भी आ जाते हैं तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि वोकैब के अगर आप तीन हज़ार वर्ड्स भी याद करके जा रहे हैं तब भी चांसेस हैं कि आप कुछ ना कुछ मिस कर देंगे। तो इन वर्ड्स को आप ज़रूर सही से याद कर लीजिएगा। And I will see you in the next video.